भारतिय रेलवे हर समय है गधिमान क्यूंकि इसके कांधे पर है आपकी उम्मीदे आपके सपने और आपको शीग्र और सुरक्षित मंजिल तक पहुँचाने की चाह। तभी तो रेलवे अपने इंफ्रस्ट्रक्षर को करती रहती है लगातार मजबूत और लाती है नए नए बदलाव। जहां पिछले 6 सालों में रेलवे ने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के कुशल मार्ग दर्शन में हासल की हैं कई उपलब्धियां। और इनहीं उपलब्धियों में से एक है मेकिन इंडिया के तहत मधेपुरा में स्थित इलेक्ट्रिक लोको फैक्ट्री जहां बना था 12,000 होर्सपावर का पहला मेड इन इंडिया इलेक्ट्रिक एंजिन। अब यहां 24,000 करोड रुपे के पूजी निवेश से बनाए जाएंगे 800 इलेक्ट्रिक लोको जो बढ़ाएगार रेल की परिवहन क्षम था। बिहार में कनेक्टिविटी को सुगम बनाने की दिशा में बटना और मुंगेर में बना रेल सह सडक महासेदू। 6,000 करोड रुपे की लागत से बने इन दोनों महासेदू ने उत्तर और दक्षिन बिहार तक के आवागमन को किया है आसान। कनेक्टिविटी को बढ़ाने की दिशा में ही देहरी ओनसोन और सोननगर के बीच तीन रेल ट्रैक वाले पुल ने भी निभाई है महत्वपूर्ण भूमिका। जहां 130 किलोमेटर प्रति घंटे की स्पीड से मिशन रफ्तार के तहब दिल्ली और गोलकाता के बीच चल रही है रेल गाडिया। विद्यूती करण में रेलवे ने बिहार में अब तक कुल 3,318 किलोमेटर रेल मार्क के 90 प्रतिशत हिस्से का काम पूरा हुआ। रेलवे ने पिछले 6 सालों में 9,000 करोड रुपे के निवेश से बिहार में नई लाइन तथा आमान परिवर्तन का व्यापक स्थर पर किया है काम। 1150 करोड रुपे लागत वाले 23 रोड ओवर ब्रिज का निर्मान भी हुआ है पूरा। भारतिय रेलवे के आधुनी की करण से आज बिहार में स्टेशनों की बदली है सूरत। अब यहां एरपोर्ट की तरह हुई है प्रकाश विवस्था। क्विक वाटरिंग सिस्टम वातानोपूलित प्रतीक शाले विहार में तरक्की के कदम को बढ़ाती रेल कनेक्टिविटी जल्द ही अंतरराश्ट्रिय होगी। इसके लिए जयनगर को जोड़ा गया है जनकपुर से। रक्सॉल से काटमंडू तक रेल लाइन का भी जल्द शुरू होगा निर्मान। लोक संस्कृती को बढ़ावा देने में महत्वपूर्ण ट्रेनों के बाहरी भाग पर लगाई गई मिथिला पेंटिंग में स्थानिय कला को दी अंतरराश्ट्री पहचान। लगभग 300 किलोमेटर का इस्टन फ्रेट कॉरिडोर विहार से होकर गुजरेगा जो इस ख्षेत्र मिलाएगा बढ़ा निदेश। विहार बढ़े तरक्की के नए आस्मान को छुए इसलिए कई कारे प्रगती पर भी हैं जिसमें 1000 किलोमेटर के लगभग नई लाइन। दोहरी लाइन के नए रेलपुल का निर्मान शामिल हैं। अपने कई प्रोजेक्ट्स के माध्यम से रेलवे ने बिहार में खोले हैं रोजगार के अनेकों द्वार। आपकी हर यात्रा हो शुब यात्रा। इसलिए रेलवे ने 6 सालों में बिहार में कई असंभव से दिखने वाले कामों को संभव बनाकर आत्म निर्भर भारत की दिशा में अपने मजबूत कदम बढ़ा दिये हैं। जय है।